Guys how you hope कि आप अच्छे होंगे। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या आप dual Degree एक साथ कर सकते हैं या नहीं। करेंगे तो जाना पड़ेगा आपको जेल, ठीक है। जा रहे हैं लोग बहुत तेज़ी से जेल में, ठीक है। तो अगर आप भी हैं, अगर आपने ऐसी गलती की है तो सरकार आपको बख्शने वाली नहीं है। तो नमस्कार दोस्तों, career adda channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और पहली बार अगर आप चैनल पे आएँ तो चैनल पहली बार सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो पूरा देखिएगा, आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। हो क्या रहा है एक्चुअली, अब dual Degree लोग लेना चाहते हैं, dual Degree लेना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन भी माइंडसेट में है। आ, कुछ लोगों को करियर काउंसलिंग मैंने दी, जिन लोगों को करियर काउंसलिंग चाहिए तो career Adda education dot com पे जाके मेरे से बात कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो कई लोगों को मैंने करियर काउंसलिंग दी, करियर काउंसलिंग करके आप अपने करियर को आगे लेकर के जा सकते हो। और करियर काउंसलिंग एक ऐसी चीज़ है जिससे बहुत सारी आपके डाउट्स क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं कि क्या जो dual degree program है सच में करने के बाद जेल जाओगे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। new education policy जो 2020 में लॉन्च हुई है उसमें क्लियरली मेंशन किया गया है कि आप dual Degree कर सकते हो, लेकिन आपके लिए वहाँ different different terms and condition भी है, उसको थोड़ा सा पढ़ना आपको ज़रूरी है कि dual Degree में क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, कैसे होना चाहिए, कैसे नहीं होना चाहिए। पहली बात मैं कुछ लोगों को सजेस्ट ये कर देना चाहता हूँ कि मतलब सिंगल डिग्री से काम चला लो यार, dual Degree क्यों लेना है। मेरे को तो यही सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क तो यही है कि क्यों dual Degree लेना है, किस लिए आपको dual Degree चाहिए। अ, अगर सेम टाइम में जैसे बहुत सारे लोग हैं डिप्लोमा पॉलिटेक्निक कर रहे हैं, बहुत सारे लोग बीटेक कर रहे हैं, बहुत सारे लोग कुछ और कर रहे हैं, तो वो लोग सोचते हैं कि मैं पार्ट टाइम कुछ और भी कर लूँ। तो आप डिस्टेंस लर्निंग यूज करो। डिस्टेंस लर्निंग एक सिस्टम है जो उसी लिए बनाया गया है कि जो रेगुलर कर रहे हैं डिस्टेंस से आप कर सकते हो, तो वहाँ पे चीज़ें आपके लिए बेहतर है। लेकिन आप सोचो कि रेगुलर आप बीटेक भी कर लो, रेगुलर फिर उसी ड्यूरेशन में आप एमटेक भी रेगुलर कर लो, तो नहीं पॉसिबल हो पाएगा ना। तो उसके लिए भी टर्म्स एंड कंडीशन है new education policy में कि अगर आपको करने जाना तो कैसे करने जाना। new education policy पूरी तरह से जो है वो रिजल्ट ओरिएंटेड है कि भाई डिग्री ओरिएंटेड नहीं है, आपका पढ़ने का मन नहीं है तो एक साल या दो साल भी आपने किया हुआ तो आपको दे देंगे, सर्टिफिकेट प्रोवाइड होगा, डिग्री नहीं मिलेगा लेकिन हाँ आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइडेड होगा। तो देखो बहुत सारे लोग हैं पॉलिटेक्निक करते हैं, उसके साथ बीए भी कर लेते हैं, ठीक है ये चल जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप जॉब करने जा रहे हो, ग्रेजुएट तो आपको होना ही पड़ेगा, एटलीस्ट आप ट्वेल्थ किए हो ना, ट्वेल्थ के बाद ही ग्रेजुएशन, ऐसा नहीं कि टेंथ के बाद ही डायरेक्ट आप ग्रेजुएशन कर ले रहे हो। तो ये सारी चीज़ें वैलिड है, अगर आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। बहुत सारे लोग हैं बीटेक और बीए दोनों सेम टाइम में कर रहे हैं। ऐसे वो लोग हैं जिनको लगता है हम बीटेक में पास नहीं हो पाएँगे और पास ना होने के डर से उन वो बीए भी करते हैं, हमारा साल ना बर्बाद हो। कर लो भाई, अगर आपको लगता है ऐसा तो कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप दोनों पास हो गए तो किस बेस पे जॉब लोगे, तो आपको बीटेक के बेस पे ही प्रोसीड आप करोगे कि ऑब्वियसली कि मैं बीटेक के बेस पे ही जॉब लूँ तो मेरे लिए बेटर होगा।
तो ये जो new education policy बनाई, इसमें बहुत सारे कमाल की चीज़ें हैं, कमाल के फीचर। आप गूगल पे डालोगे कि गवर्नमेंट की new education policy क्या है, उसमें क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, क्या चीज़ें हैं। डरने की बात नहीं है कि आपको जेल में भेज दिया जाएगा आपको। अरे भाई पढ़ रहे हो, कोई गुनाह थोड़ी ना कर रहे हो आपकी, मतलब अगर आपको जितना पढ़ने का मन है पढ़ाई करिए, ठीक है। अब लोग देख रहा हूँ इंजीनियरिंग छोड़ के, कई लोग ऐसे मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं, कई लोग इंजीनियरिंग छोड़ करके लॉ की पढ़ाई कर रहे हैं, कई लोग कुछ और कर रहे हैं। तो उसके भी टर्म्स एंड कंडीशन, आप शक्तिमान नहीं बन सकते हो एक टाइम में। एक टाइम में आप, आप सोचो कि सेम टाइम दो साल के ड्यूरेशन में आप चार डिग्रियां ले लो तो शक्तिमान तो बन नहीं सकते हो, सुपरमैन तो बन नहीं सकते हो। शक्तिमान पुराना हो गया, सुपरमैन नया आ गया है, तो सुपरमैन तो आप बन नहीं सकते हो। तो ऑब्वियसली ये जो चीज़ है ना, उसको थोड़ा पॉजिटिव वे में आप लीजिए और जो भी आप करने जा रहे हो उस पर आपका ओपिनियन बहुत सॉलिड होना चाहिए कि मैं करने जा रहा हूँ, क्या ये सही है या गलत है, कहीं मैं रॉन्ग डिसीजन तो नहीं ले रहा हूँ। नहीं तो पता चला दो नाव पे चढ़ रहे हो, एक ना इधर के रहे ना उधर के रहे, बीच में डूब गए, तो ये भी दिक्कत आती है, ठीक है। तो देखो मैंने आपका डाउट क्लियर कर दिया है, कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन हाँ टर्म्स एंड कंडीशन जानना आपको बहुत ज़रूरी है। और अगर आप Telegram पे हो तो career adda channel Telegram पे है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, कमेंट में पिन कर दे रहा हूँ, Telegram पे भी जाके ज्वाइन करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, thank you.